हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सब लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है Concrete Technology की क्लास के अंदर, जहां पर कि हम अपने डिप्लोमा B-Tech Civil Engineers का जो हमारा रेगुलर सब्जेक्ट है Concrete Technology, उसकी क्लासेस कंडक्ट कर रहे हैं। और इन क्लासेस की हेल्प से दोस्तों आप अपना जो है रेगुलर सब्जेक्ट Concrete Technology का उसको कंप्लीट कर सकते हैं विदाउट एनी ट्यूशन्स की। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा ये हम लोग जो है नियर टू कंप्लीशन के ऊपर है, मतलब कि अब कंप्लीट होने वाला है ये सब्जेक्ट। ऑलमोस्ट 32 जो है क्लासेस यहाँ पर हम लोग कंडक्ट कर चुके हैं। कुछ दो चार दिन के अंदर जो है ये कोर्स सिलेबस जो है ये कंप्लीट हो जाएगा। साथ में हम लोग एडवांस Concrete Technology और सर्वे की क्लासेस और एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग की क्लासेस भी कंडक्ट कर रहे हैं। अगर अब तक आपने Perfect Institute for Civil Engineers के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, और वहां से जो है दोस्तों आप अपनी स्किल्स को और अपनी जो आने वाले एग्जाम्स हैं उनकी तैयारी को कर सकते हैं। तो दोस्तों बिना किसी देर के चलते हैं अपनी क्लास के ऊपर और बात करते हैं दोस्तों कि हमारे जो टाइप कंस्ट्रक्शन जॉइंट होते हैं दोस्तों, कंस्ट्रक्शन जॉइंट जब हम कंक्रीट के अंदर करते हैं तो कितने टाइप के construction joints होते हैं। The first में is a horizontal construction joint, जो हम हॉरिजॉन्टल ली लगाते हैं अपने जहां पर भी कंक्रीटिंग होता है। अगर मान लीजिए अगर हम एक बड़ा जो है स्लैब कास्ट कर रहे हैं और उसमें क्या हो रहा है दोस्तों कि हमारा जो है दोस्तों उसमें मान लीजिए एक ही दिन में आप कास्ट नहीं कर पा रहे और ड्यू टू सर्टेन रीजन जो है आपको कास्टिंग जो है बीच में रोकनी पड़ती है, तो आप क्या करते हैं दोस्तों, एक कंस्ट्रक्शन जॉइंट क्रिएट करते हैं, जिससे कि अगले दिन जब आप कंक्रीट करना स्टार्ट करें तो उस कंस्ट्रक्शन जॉइंट पे जो है दोस्तों उससे आगे आप अपना जो है दोस्तों कंक्रीटिंग कर सकते हैं। तो उसमें दो टाइप के कंस्ट्रक्शन जॉइंट किए जाते हैं, एक वर्टिकली और एक हॉरिजॉन्टली और एक वर्टिकली। ठीक है दोस्तों, तो ये जो है दोस्तों हॉरिजॉन्टल है और ये है वर्टिकल कंस्ट्रक्शन जॉइंट। जब आप कंस्ट्रक्शन जॉइंट करते हैं दोस्तों, लगाते हैं, तो उसमें आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं दोस्तों। Older concrete has been placed in one part, one और the two days when wire, जब आप एक दो दिन पुराना हो जाए आपका कंस्ट्रक्शन जॉइंट तो आपको उस पर क्या करना है दोस्तों, वायर ब्रश जो होता है, वायर ब्रश की हेल्प से जो है आपको उस जहां पर आपने उसको रखा हुआ, जहां पर कंक्रीटिंग छोड़ रखा है उस पार्ट को जो है वहां से रफ साफ कर देना है और उसके बाद जो है दोस्तों पानी जो है पानी के प्रेशर से उसको हटा देना है। ठीक है, अगर आपका कंक्रीट जो है दोस्तों दो तीन साल चार साल पुराना कंक्रीट है तो आप क्या करेंगे दोस्तों, उसको जो है चीजल करेंगे, छेनी हथौड़े से जो है दोस्तों चीजिंग कर सकते हैं, उसको रफ बनाना है, उस सरफेस को क्या करना है दोस्तों, रफ बनाना है। या एक प्रोसेस होता है सैंड ब्लास्टिंग का प्रोसेस होता है, सैंड ब्लास्टिंग से जो है दोस्तों आप उस सरफेस को क्लीन कर देंगे ताकि उसमें जो है जो जब हम लोग कंक्रीटिंग करें तो उसके जो नया जो कंक्रीट है उसके पार्टिकल जो है पुराने कंक्रीट के पार्टिकल्स के साथ में अच्छी तरह से जुड़ जाए। ठीक है दोस्तों, after making concrete surface rough it is when washed with the water flow. जब प्रेशराइज वाटर से आप करेंगे तो क्या होगा, अंदर की धूल मिट्टी जो है दोस्तों वो सारी की सारी निकल जाएगी।
The wets, अब पुराने जो सरफेस है, जो पुराना कंक्रीट है, उसके ऊपर क्या करेंगे दोस्तों, आप मोटार का जो है दोस्तों एक लेयर लगा देंगे, तेरह एम एम की जो है लेयर आप उसके ऊपर लगा देंगे, और जिसका जो रेशो होगा सीमेंट मोटार का रेशो वो वही होगा जो आप कंक्रीट में यूज कर रहे हैं। मान लीजिए आप जो है दोस्तों हाई रेशो जो है उसमें आपको यूज करना है, ठीक है। कंक्रीटिंग फॉर कंस्ट्रक्शन जॉइंट, अब कंक्रीटिंग फॉर कंस्ट्रक्शन जॉइंट पे क्या करते हैं, a layer of concrete 50 mm thick containing one half of the amount of the aggregate और the regular mix should be deposit on the treated surface. आप क्या करेंगे दोस्तों, एक जो है 50 एम एम की एक लेयर जो है कंक्रीट की वो बिछा देंगे जो है आपके पुराने कंस्ट्रक्शन, जहां पर कि आपको कंस्ट्रक्शन जॉइंट को कंटिन्यू करना है। The location of construction joint, अब लोकेशन ऑफ कंस्ट्रक्शन जॉइंट क्या होगी दोस्तों, the following point should be kept in mind while locating construction joints. जब आप कंस्ट्रक्शन जॉइंट डालने जा रहे हैं तो आपको कुछ पॉइंट्स को ध्यान में रखना होता है before you will create a construction joint. क्या है दोस्तों, the construction joint should be located at a point where bending moment and shear force are small और where the joints will be supported on the other member. मतलब कि ऐसे जगह पे रखना है जहां पे बेंडिंग मूवमेंट और शेयर फोर्स जो है दोस्तों, शेयर फोर्स जो है कम हो और जहां पर कोई सपोर्ट हो, मतलब ऑलरेडी कोई सपोर्ट हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप कहीं पे भी दे दो अपनी मर्जी से, ऐसा नहीं होना है। This should be located in such a manner that there is no difficult to in progress in construction joint. ऐसे जगह पे रखना है जहां पे कि आगे जब हम कंस्ट्रक्शन जॉइंट को कंटिन्यू करें तो वहां पर किसी भी तरह की दिक्कत आए। In concrete wall proper location of horizontal joint in the floor level, window sills level और सॉफिट ऑफ लिंटल। देखिए अगर आप कर रहे हैं दोस्तों कंक्रीट वॉल प्रॉपर लोकेशन होनी चाहिए कंस्ट्रक्शन जॉइंट के फ्लोर के ऊपर, विंडो के ऊपर और सॉफिट लेवल्स ऑफ लिंटल के ऊपर। In such in cases of large structure construction joint should be place at not more than 18 metre. मतलब कि अगर आपका बड़ा सरफेस है, मतलब आप जो है दोस्तों अगर स्लैब कर रहे हैं, कास्ट कर रहे हैं या फिर रोड में कर रहे हैं, तो आपको 18 मीटर से ज़्यादा पे कंस्ट्रक्शन जॉइंट को प्रोवाइड नहीं करना है। The construction joint at the corner should be avoided since it becomes difficult to ties corner together. कई बार क्या होता है दोस्तों, आप जो है कॉर्नर पर दे देते हैं, मान लीजिए बिल्डिंग के छत के कॉर्नर पे आपने दे दिया, तो वहां पर जो है कंस्ट्रक्शन जॉइंट को जो है डिफिकल्ट हो जाता है आगे कंटिन्यू करना। तो ऐसी जगह पे नहीं देना है आपको, जहां पे देना है जैसे यहाँ पे दिखा रखा है दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे ये स्लैब है, ये स्लैब दोस्तों ये हम दे रहे हैं, यहाँ स्लैब जो है दोस्तों रिब है यहाँ पर, और यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर बिल्कुल बिल्कुल बीचों बीच जो है ये कंस्ट्रक्शन जॉइंट प्रोवाइड किया गया है। तो इस टाइप के जो है दोस्तों आपको कंस्ट्रक्शन जॉइंट प्रोवाइड करना होता है। It become essential to provide a joint between slabs and beam, then it is necessary to provide key and add shear reinforcement for meeting at any shrinkage at the joint. उसके बाद क्या है दोस्तों, अगर आप जो है दोस्तों स्लैब के ऊपर दे रहे हैं तो स्लैब में कहाँ देंगे, professional between slab and beams, then it is necessary, जहां पर स्लैब और बीम का जो है कंस्ट्रक्शन जॉइंट आप डेवलप कर रहे हैं तो वहां पर कुछ रीइंफोर्समेंट आप प्रोवाइड कर दीजिए, ठीक है ना दोस्तों। उससे क्या होगा दोस्तों, वीकनेस जो है वो नहीं आएगी आपके कंस्ट्रक्शन जॉइंट के अंदर।
For water tanks and other structures which stored water, copper और galvanized iron strips known as water stops are placed on the construction joint. जो वाटर जो आप अगर टैंक्स वगैरह में है तो वहां पर आप क्या दे सकते हैं, वाटर स्टॉपर्स दे सकते हैं, ठीक है दोस्तों। One half of the tank stop insert when the concrete is placed and the half of the projection covered by when next. अगर आप इस टाइप का कंस्ट्रक्शन जॉइंट दे रहे हैं टैंक के अंदर तो आप क्या करेंगे, आधा जो है दोस्तों, आधे में आपने कंक्रीट किया तो आधे में आप क्या दे देंगे, स्ट्रिप्स जो है पहले डाल देंगे और जब आप दूसरा पोर्शन में करेंगे तब आप दूसरी जो है उसको कवर कर देंगे। तो इस टाइप से जो है दोस्तों आप कंक्रीटिंग और एक्सपेंशन जॉइंट को क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है दोस्तों, expansion joint and construction joint, movement joint भी इनको कहा जाता है। एक्सपेंशन जॉइंट क्या होता है दोस्तों, the joint which the joint by which a structure is divided for uh, the prevention of cracks formation in the concrete due to the development of tensile stress. Tensile stress की डेवलप होने की वजह से जो क्रैक्स डेवलप होते हैं दोस्तों, those we call expansion joint. अब ये कहां पर होते हैं, those we call expansion joint. Thermal expansion of concrete roofs is commonly uh, cause of damage of a building. This is called apart and ends walls as shown in figure. अगर आप देखेंगे दोस्तों तो आपने देखा हो जनरली जो है घरों की दीवारों पे जो है छतों से जो है दोस्तों आप इस तरह से जो है दोस्तों ये क्रैक्स देखते हैं। ये क्रैक्स क्यों डेवलप होते हैं? Due to the thermal expansion और कॉन्ट्रैक्शन। क्या होता है तो थर्मल क्या होता है दोस्तों, टेम्परेचर की वजह से, बाहरी टेम्परेचर की वजह से जो भी एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन की वजह से जो डैमेज होते हैं, those we call expansion joint. और ये जो है दोस्तों ये जनरली आपको देखने के लिए मिलेंगे आपके घरों के छतों पे, दीवारों पे, ये कंस्ट्रक्शन जॉइंट आपको देखने के लिए मिलता है। Cracking of wall building due to the expansion of RCC roof, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्या है दोस्तों, it is common that structure exceeding 45 metre length shall be divided by one or more expansion joint. जब आपकी छत की जो है दोस्तों, जब आप कंक्रीट में जब, जब आप कंक्रीटिंग कर रहे हैं और अगर आपका स्पैन बहुत बड़ा है, 45 मीटर से जो है दोस्तों बहुत लंबा है, तो आपको जो है दोस्तों 45-45 मीटर पे जो है दोस्तों आपको एक्सपेंशन जॉइंट देने चाहिए, ठीक है। It is recommend that structure exceeding 45 metre in length, तो उसमें क्या है आपको जो है दोस्तों एक्सपेंशन जॉइंट प्रोवाइड करने चाहिए। Reinforcement shall not be extend across any expansion joint and crack and break between the section shall be completed, ठीक है दोस्तों। तो जैसे यहां पर आप देख रहे होंगे दोस्तों, तो ये क्या है दोस्तों, ये है अगर आपका, तो यहाँ पर क्या किया गया है, ये सेक्शन है आपका, तो bitumen coated portion of dowels, ये डावल्स यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है, डावल कैप है, और यहाँ पर dowel bonded to concrete, dowel लगा रखा है, यहाँ पर नया ये जो है बिटुमिन कोटेड पोर्शन है। मान लीजिए कि आपने जो है दोस्तों ये पोर्शन पहले कास्ट कर दिया, ये पोर्शन बाद में, तो आप उसके ऊपर बिटुमिन कोट करके रख सकते हैं और बाद में जो डावल कैप आपने प्रोवाइड कर दिया और फिर उसको कंक्रीटिंग कर देंगे बाद में, ठीक है।
नेक्स्ट क्या है दोस्तों, यहाँ पर जो है अगर आप देखेंगे कंस्ट्रक्शन जॉइंट, डमी और कंट्रोल जॉइंट भी कहा जाता है। कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट्स को क्या कहा जाता है दोस्तों, कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट, एक्सपेंशन जॉइंट और ये है कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट। कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट को डमी और कंट्रोल जॉइंट भी कहा जाता है। The joints provided for the prevention of crack formation in concrete resulting from contraction of some parts of the structure is called contraction joint. Those we call expansion joint, जो कि थर्मल एक्सपेंशन की वजह से होते थे, और ये है दोस्तों कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट जो कि श्रिंकेज की वजह से होते हैं in concrete. Contraction joint may not be necessary if sufficient reinforcement is provided. अगर आपने प्रॉपर ढंग से रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड कर रखी है as per the structure requirement के हिसाब से, तो हो सकता है कि कंस्ट्रक्शन जॉइंट ना आपके डेवलप हो, कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट ना डेवलप हो। The reinforcement will be distribute, distribute the shrinkage cracks uniformly throughout the structure. Thus the width of the crack will, um, width of the crack which, uh, width of each crack will be negligible. तो बहुत कम जो है दोस्तों आपके क्रैक होने के चांसेस होते हैं if your reinforcement is sufficient as per the requirement of the concrete. ठीक है दोस्तों, और या स्ट्रक्चर। तो दोस्तों ये आज जो है हमने construction joints को हम लोग डिस्कस किए, हम लोग एक्सपेंशन जॉइंट को डिस्कस किए, लोकेशन ऑफ कंस्ट्रक्शन जॉइंट कहाँ होनी चाहिए, ट्रीटमेंट ऑफ कंस्ट्रक्शन जॉइंट आप जब करते हैं दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट, जब आप प्रोवाइड करते हैं कंस्ट्रक्शन जॉइंट तो क्या आपको प्रिकॉशंस बरतनी चाहिए। उम्मीद कर रहा हूँ ये वीडियो आपको पसंद आ रहे होंगे और ये सब्जेक्ट जो है दोस्तों नियरली कंप्लीट है, अगले दो या तीन दिन के अंदर जो है ये क्लासेस ओवर हो जाएंगी। अगर अब तक आपने इन क्लासेस को नहीं रिव्यू किया है, नहीं देखा है तो देखिएगा जरूर। वीडियो पसंद आए लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए। नेक्स्ट वीडियो तक के जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।